नमस्कार, मैं हूँ Sukriti Roy और आप देख रहे हैं FilmiBeat. पाकिस्तान के ऑलराउंडर Shoaib Malik और उनकी पत्नी और भारतीय टेनिस स्टार Sania Mirza के घर में हाल ही में एक नन्हा मेहमान आया है। शोएब और सानिया ने अपने पहले बच्चे का नाम इजहान रखा है। घर में इस मेहमान के आने के बाद से सानिया, शोएब या कोई भी परिवार का सदस्य हर एक पल को खास बनाने से नहीं चूक रहा। ऐसे में अपने बेटे के साथ ज्यादा समय बिताने के लिए Shoaib Malik ने एक बड़ा फैसला लिया है। 21 नवंबर से शारजाह में शुरू होने वाली T10 League में शोएब ने नहीं खेलने का फैसला लिया। Shoaib Malik ने अपनी पत्नी Sania Mirza और बेटे इजहान के साथ वक्त गुजारने के मकसद से ये फैसला लिया। Shoaib Malik ने इस बात को साझा करते हुए ट्वीट भी किया है। उन्होंने Twitter पर लिखा, मिक्स्ड फीलिंग के साथ मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं पंजाब लेजेंड्स के साथ T10 League का हिस्सा नहीं रह पाऊंगा क्योंकि मैं अपने परिवार के साथ वक्त बिताना चाहता हूँ। ये मेरे लिए काफी मुश्किल फैसला था। मेरी पत्नी चाहती है कि मैं खेलूं, लेकिन पत्नी और बेटे के आगे कुछ नहीं है। उम्मीद है कि आप सभी समझ पाएंगे। बता दें कि Shoaib Malik और Sania Mirza 29 अक्टूबर को ही माता-पिता बने हैं। दोनों की 12 अप्रैल 2010 में शादी हुई थी। गौरतलब है कि Shoaib Malik ने पिछले सीजन में पंजाब लेजेंड की कमान संभाली थी, लेकिन इस साल वो टूर्नामेंट में हिस्सा ही नहीं लेंगे। पिछले सीजन में उन्होंने अपनी टीम के लिए 5 मैचों में सबसे ज्यादा एक सौ इक्यानवे रन बनाए थे। ऐसे में पंजाब लेजेंड्स को Shoaib Malik की कमी जरूर खलेगी। T10 League में भारत के 4 पूर्व तेज गेंदबाज भी खेल रहे हैं। लीग में जहीर खान, मुनाफ पटेल, प्रवीण कुमार और आरपी सिंह भी खेलते नजर आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।